Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे Lotus Plant के बारे में बात करेंगे और बताएंगे कि किस तरह से आप सर्दियों में कमल के पौधे की देखभाल कर सकते हैं, क्योंकि कुछ बातों का ध्यान हमें सर्दियों में रखना होता है। अगर हमारे घर पर कमल का पौधा है या हमारे घर के आसपास किसी भी व्यक्ति के यहाँ पर ये लगा हुआ है तो ये जानकारी आप उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। एक क्वेरी हमारे पास आई है कि उनके Lotus Plant की सभी पत्तियां गल चुकी हैं, अब उनके Lotus Plant में एक भी लीफ नहीं बची है, ऐसा क्यों हुआ और अब उन्हें क्या करना चाहिए। तो देखिए, जैसे कि आप हमारा ये पौधा देख ही रहे हैं, इसकी पत्तियां भी पीली पड़ने लगी हैं, कुछ ब्राउन हो गई हैं और न्यू ग्रोथ आपको नहीं दिखाई दे रही होगी। तो जो Lotus Plant होता है, कमल का पौधा होता है, अक्टूबर से ये डोरमेंसी पीरियड इसका स्टार्ट हो जाता है, यानी कि ये शीत निद्रा में चला जाएगा और सोने चला जाएगा। इसमें ना तो कोई ग्रोथ होगी, ना नई पत्ती निकलेगी, कुछ भी नहीं होगा। ये प्लांट बिल्कुल आपको सूखा हुआ दिखाई देगा और सभी पत्तियां ख़त्म हो जाएंगी इसमें। और आपको इसमें देखने के लिए मिल ही रहा होगा कि ये पॉट सूखा हुआ है, इसमें पानी नहीं है, लेकिन केवल हल्की नमी है। तो अब आने वाले टाइम में आपको अपने गमले को इसी तरह से कर देना है। अगर टब में लगाया हुआ है या बाल्टी में लगाया हुआ है तो आप उसके पानी को ख़त्म कर दीजिए, यानी कि हल्की नमी ही प्लांट में बनानी है। नहीं तो इसके जो ट्यूबर्स होते हैं, जिसको कमल ककड़ी या कमल गट्टे कहा जाता है, जिनकी सब्ज़ी भी बनती है, जिसको कौल भी कहा जाता है, तो वो गल जाते हैं। इसलिए आपको कुछ इस तरह से केवल हल्की नमी ही पौधे में बनानी है। अभी तो इसमें थोड़ी ज़्यादा नमी आपको दिख रही है, लेकिन आने वाले समय में जब लगभग दिसंबर आ जाएगा तब इसमें आपको बहुत हल्की नमी बनानी है। लगभग ऊपर की जो सतह है वो हल्की सी अगर सूख भी जाती है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इस प्लांट में अंदर नमी पहले से ही रहेगी। तो अगर इसमें नमी ज़्यादा हो जाती है तो इसके कमल गट्टे यानी कि कमल ककड़ी गल जाती हैं, तो आपका प्लांट दोबारा से ग्रोथ नहीं कर पाएगा। डोरमेंसी पीरियड अक्टूबर से स्टार्ट होता है कमल का, कुछ पौधों का नवंबर से और कुछ दिसंबर से। डोरमेंसी पीरियड में प्लांट अपनी सारी लीव्स गिरा देता है और बिल्कुल ग्रोथ नहीं करता है, और जैसे ही स्प्रिंग सीजन यानी मार्च आता है प्लांट अपने आप ग्रोथ स्टार्ट कर देता है। इसलिए आप प्लांट को बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें और दिसंबर तक इसमें कोई फर्टिलाइज़र ऐड ना करें। जनवरी से आप फर्टिलाइज़र ऐड कर सकते हैं। तो जो नई पत्तियां निकलेंगी वो भी बहुत अच्छी नहीं निकलेंगी और धीरे-धीरे ग्रोथ बंद हो जाएगी। तो lotus के लिए इस समय आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये वही प्लांट है जो हमने सीड से ग्रो किया था और इसमें फर्टिलाइज़र डालना हमने आपको बताया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो चेक कर सकते हैं अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो। तो आपको इसमें ये पानी थोड़ा गंदा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये पानी बिल्कुल गंदा नहीं है। इसमें काई जम चुकी है, जो कि काई कमल के पौधे के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कमल एक कीचड़ में खिलने वाला पौधा है। तो ये इसमें एज ए फर्टिलाइज़र वर्क करती है और पानी बिल्कुल साफ़ है, इसमें कोई भी मच्छर के लार्वा नहीं होते हैं, क्योंकि हम इसमें इतना ज़्यादा पानी भरते ही नहीं हैं जो इसमें मच्छर के लार्वा पैदा हों। हम इसका पानी धीरे-धीरे सूखता जाता है, हम इसमें और पानी बढ़ाते जाते हैं। और ये जो पत्तियां आप देख रहे हैं, इस तरह से ये पत्तियां गलनी शुरू हो जाएंगी। तो अभी तो हम आपको ये हटा के दिखा रहे हैं, लेकिन इनको हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये फर्टिलाइज़र का काम करती हैं और पौधे में खाद का काम ये करती रहती हैं। तो इससे पौधा स्वस्थ रहता है, इसलिए इस तरह के पत्तों को आपको हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपके पौधे की पत्तियाँ गल चुकी हैं और एक भी पत्ती नहीं बची है तो उसका पानी सबसे पहले आप कम कर दें, बिल्कुल ही कम कर दें और पौधे को हमेशा हर सीज़न में आप धूप में ही रखें, क्योंकि कमल को धूप बहुत ज़्यादा पसंद है। जितनी ज़्यादा धूप आप plant को देते हैं, plant उतना ही हेल्दी रहता है और उसकी पत्तियाँ भी उतनी ही ज़्यादा बड़ी होती हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें। अभी कोई फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करना है, पानी कम करके आप उसको धूप में रख दीजिए। तो plant में से पानी किस तरह से आप कम कर सकते हैं, कोई भी बेकार बर्तन लीजिए, ये एक बेकार कप है जिससे हम इसका पानी बाहर निकालेंगे। तो Winter में आप बिल्कुल भी इसमें पानी ना रहने दें, केवल हल्की नमी ही रहने दीजिए, क्योंकि ये पत्तियाँ तो धीरे धीरे ख़त्म हो ही जाएंगी और ये पूरा जो इसका सरफेस है वो सूखता हुआ आपको दिखाई देगा। इसमें एक भी पत्ती नहीं दिखेगी। ज़्यादा Winter जब आएगा तो जाड़े आएंगे, सर्दियाँ आएंगी, तो इसमें आपको कोई फर्टिलाइज़र भी ऐड नहीं करना है, क्योंकि फर, फरवरी लास्ट में हम इसको रिपोर्ट करना बताएंगे, तब आप इस plant में फर्टिलाइज़र ऐड कीजिएगा, जो कि हम आपको टाइम टू टाइम इसके बारे में जानकारी देते रहते हैं कि अब सीज़न आ गया है, अब आपको क्या करना है। इसीलिए अगर आपको वीडियो थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि बेल बटन से ही आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और जैसे ही हम कमल के बारे में कोई भी जानकारी आपको देते हैं तो सीज़न वाइज आपको वो जानकारी मिल जाएगी। तो इस तरह से इसका पानी हमने बिल्कुल कम कर दिया है, धीरे धीरे ये सूखने लगेगा। बस आपको हल्की नमी बना के रखनी है और पत्तियां तो इसमें ख़त्म हो ही जाएंगी। तो उनका जो plant में से लीव्स ख़त्म हुई हैं वो इसीलिए ख़त्म हुई हैं क्योंकि डोरमेंसी पीरियड स्टार्ट हो चुका है और जैसे ही मार्च आएगा plant दोबारा से ग्रोथ अपने आप स्टार्ट कर देगा। वैसे तो हम फरवरी में इसको रिपोर्ट करना बताएंगे, इसलिए आप चैनल के टच में रहिए। देखिए ये गलनी शुरू हो गई हैं लीव्स, इसी तरह ये धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी। तो बिल्कुल भी lotus plant को लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसका पानी कम कर दीजिए, हल्की नमी बनाकर रखिए और पॉट को फुल सनलाइट दीजिए जितनी आप दे सकते हैं। इन बातों का आप ध्यान रखेंगे, आपका plant सर्दियों में बहुत अच्छे से रह पाएगा और बहुत अच्छी फ्लावरिंग सीज़न में कर पाएगा। इस तरह से आप फर्स्ट लेयर को हल्का सा मॉइस्ट रखिएगा Winter में और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी या lotus से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो ज़रूर पूछिएगा। कमेंट बॉक्स में, Facebook page पर, Instagram page पर आप किसी पे भी पूछ सकते हैं। Thank you.